हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नया क्वेश्चन लेकर आया हूं और ये क्वेश्चन के नोट्स आपको यहां पे भी मिल जाएंगे और Telegram चैनल पे भी आपको इस चीज़ के नोट्स मिलने वाले हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है कि Management Accounting होता क्या है और इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है। तो दोस्तों टू द पॉइंट आपके लिए क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ और टू द पॉइंट आपको आंसर भी बताऊंगा। तो अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो आपने कौन-कौन से पॉइंट्स और कितने-कितने पॉइंट्स एडवांटेज और डिसएडवांटेज में देने हैं और ये असल में आपने कैसे करना है सारा क्वेश्चन ये भी आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपके सामने है कि What is management accounting. तो Management Accounting बहुत बार पढ़ा हुआ है आपने कि it refers to the process of identification, measurement, analysis, preparation, interpretation and communication of the financial information used by the management to plan and control within an organization. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये सारी प्रोसेस करना, सीधी सी बात है, सारी चीज़ें जो आप सिंपल अकाउंटिंग के अंदर भी करते हो, जब ये सारी चीज़ें मैनेजमेंट करनी शुरू कर दे तो उसको हमने नाम दे देना है Management Accounting. तो इन सिंपल वर्ड अगर आप बात करना चाहते हो तो इसका मतलब होता है that is a management that which concerned with accounting information that is useful for the management. मतलब Management Accounting एक ऐसी प्रोसेस है जो आप अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के साथ रिलेट करते हो और उसका रिलेशन कहीं ना कहीं मैनेजमेंट के लिए हेल्पफुल होता है। तो बहुत इजी था, इतना मुश्किल है नहीं दोस्तों। तो अब बढ़ते हैं हम आगे। तो हमारा ये जो मीनिंग का पर्पस था तो वो तो इतना ही रहता है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो मार्क्स का। लेकिन अब एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करते हैं तो सबसे पहले आपके सामने एडवांटेज जो आ रही है वो है बेटर डिसीजन मेकिंग। तो दोस्तों सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे मैंने बताया है मैनेजमेंट अगर आपने करना है तो इसमें क्या आपको ध्यान रखनी है। तो बेटर डिसीजन मेकिंग आपको नाम से क्लियर हुआ। बेटर डिसीजन मेकिंग मतलब क्या है कि मैनेजमेंट को आसान हो जाएगा कि अगर वो Management Accounting करेगा तो उससे उसको डिसीजंस लेने में आसानी होगी। तो अगर वो डिसीजंस लेने में आसान कर लेगा अपने आप को तो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो जाएंगे। तो आपको यहाँ से बेनिफिट क्या हुआ है कि Management Accounting करते टाइम आपको कई रिकॉर्ड्स मिल गए और उन रिकॉर्ड्स की मदद से आपने आगे बेटर डिसीजन लेने के लिए उन्हें यूज़ किया, तो मैनेजमेंट के लिए हेल्पफुल हो गई। दूसरा आता है आपका दैट इज़ रेजेस प्रॉफिटेबिलिटी। अब बेटर डिसीजन मेकिंग लेगे, आप लिंक कर सकते हो। अगर आप बेटर डिसीजन मेकिंग ले लोगे ऑटोमेटिकली आपका काम अच्छा हो जाएगा। अगर आपका काम अच्छा हो जाएगा तो आपकी प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, क्योंकि आप इसमें रेशो एनालिसिस यूज़ करते हो। तो अगर आप कंपेयर करना शुरू कर दोगे प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज को तो ऑटोमेटिकली प्रॉफिट बढ़ने के चांस बहुत है।
इसके अलावा आता है मोटिवेट्स एम्प्लॉय। अब मैनेजमेंट अच्छे से Management Accounting करता है तो ऑटोमेटिकली वो अंडरस्टैंड भी कर जाता है कि कैसे आपने Management Accounting को आगे बढ़ाना है या आपने मैनेजमेंट को कैसे आगे लेकर जाना है ताकि आप अच्छे से गोल अचीव कर सको। तो ऑटोमेटिकली वो कहीं ना कहीं इन डिसीजंस को लेकर अपने एम्प्लॉयज़ के लिए देखता है और जब वो एम्प्लॉयज़ के लिए देखता है तो उसको मोटिवेट करने की कोशिश करता है। तो ये आपके सामने थ्योरी लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हो। तो ये चीज़ें क्या हेल्पफुल करती हैं, एक एम्प्लॉय को मोटिवेट करने में भी आपकी मदद करती हैं। इसके अलावा आता है कॉस्ट ट्रांसपेरेंसी। अब मैनेजमेंट इन सारी टेक्निक को यूज़ तो करेगा, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको बाकी अगर आप मेथड यूज़ करो तो उसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगती है, लेकिन अगर आप Management Accounting यूज़ कर रहे हो तो उसमें इतने ज़्यादा मेथड्स नहीं है, मैनेजमेंट ने डिसीजंस लेने हैं, आपको एक्सटर्नल कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तो ऑटोमेटिकली आपको वो मेथड यूज़ करने पड़ रहे हैं जो आपके मैनेजमेंट भी हैं, आप आसानी से कर सकते हो। तो ऑटोमेटिकली ये चीज़ें आसान हो जाती हैं और कॉस्ट भी आपकी कम लगेगी। ठीक है, अब उसके बाद आते हैं, बात करते हैं that is simplify the financial statement. अब आप बात कर रहे हो कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को सिंप्लीफाई करना है तो कैसे हो जाएगा, आसान से, आसानी से हो जाएगा। क्यों? अब बात करते हैं हम कि सीधी सी अगर यहाँ पे देखें, अब सिंप्लीफाई करना है तो सिंप्लीफाई का मतलब यहाँ पे हुआ कि आपने कोई स्टेटमेंट ज़्यादा बड़ी तो बनानी नहीं होती, एक कैश फ्लो हो गया, एक रेशियो एनालिसिस हो गया, या मार्जिनल कॉस्टिंग के अंदर आ जाता है सब कुछ। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे आपको ज़्यादा डीप जाके कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार नहीं करनी पड़ती, आपको उन चीज़ों को आसान करने का तरीका मैनेजमेंट दे देता है। तो मिलती वही चीज़ें हैं, वही रिजल्ट्स हैं, बस उन चीज़ों को आसानी से Management Accounting करने का मदद करती है। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको बेनिफिट हो गया। तो यहाँ पे अब आपके एडवांटेजेस तो ख़त्म हो गए। अब हम बात हैं आपके मेन that is disadvantage score. तो डिपेंडेंसी इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज। अब ये डिपेंडेंसी कैसे होगा, याद हो तो कॉस्ट अकाउंट की बात आती है। अब मैनेजमेंट ज़्यादातर क्या करता है, कॉस्ट अकाउंटिंग को चेक करता है। अगर कॉस्ट अकाउंटिंग होगी ही नहीं, कोई इसके अलावा स्टेप होगा ही नहीं अकाउंटिंग के अंदर, तो वो चीज़ किस चीज़ को चेक करेगा? तो ऑटोमेटिकली कॉस्ट अकाउंटिंग के ऊपर डिपेंड करता है ये। यानी अगर आप कॉस्ट अकाउंटिंग करोगे तभी Management Accounting हेल्पफुल है, अदरवाइज़ नहीं है। तो डिपेंडेंसी कहीं ना कहीं आ रही है। तो यहाँ पे Management Accounting क्या हु, क्या नहीं हुई, इंडिपेंडेंट नहीं हुई, ये भी पॉइंट निकल के आ सकता है। इसके अलावा सेकंड आता है आपका पर्सनल बायसनेस। अब करता तो मैनेजमेंट है, तो मैनेजमेंट अगर सारा काम करेगा तो उसमें कुछ लोग होते हैं पर्सनल बायसनेस नेचर के, तो ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं ये पर्सनल बायसनेस भी पैदा हो सकती है। अब उसके बाद बात करते हैं प्रोवाइड ओनली डाटा। अब यहाँ पे पॉइंट समझो, ओनली डाटा का मतलब क्या है, ये आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन देता है, डिसीजंस लेने में मदद करता है, आपकी डाटा आपको दे देता है कि आपने ये चीज़ें करनी है, लेकिन कैसे करनी है वो पाथ नहीं बताता।
यानी आपको सिर्फ ऊपर सा डाटा बता दिया कि हाँ जी इसका आंसर ये आया है, इसकी चीज़ ये आएगी, ये करना है, ये करना है, लेकिन उस चीज़ को करने में मदद करना या उस चीज़ को कैसे करना है उसके वेज बताना, ये मैनेजमेंट नहीं करता। तो कहीं ना कहीं Management Accounting की ये भी लिमिटेशन आ गई। इसके अलावा कॉस्टली, अब ये कॉस्टली क्यों है? कहीं ना कहीं आपने देखा कि मेथड्स तो इसमें भी यूज़ हो रही हैं, मेथड तो ये भी बहुत महंगे हैं, या जो भी आप यूज़ करोगे उसमें बहुत सारी चीज़ें चाहिए, रेशियो एनालिसिस है, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स है, तो उसमें कहीं ना कहीं बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं। तो बहुत सारे अकाउंट्स के अंदर अगर आपने ये सारी चीज़ें करनी हैं, मुश्किल आएगी, कॉस्ट लगेगी, टाइम लगेगा, कॉस्ट एंड टाइम दोनों चीज़ें जा रही हैं। तो यहाँ तक अब आपको क्लियर हुआ। इसके अलावा लैक ऑफ स्पेसिफिक प्रोसीजर। अच्छा, आपने हर चीज़ पढ़ी है तो आपको यहाँ पे क्लियर क्या हुआ कि हमने देखा कि हर चीज़ की एक प्रोसेस होती है, तो Management Accounting की भी प्रोसेस है, लेकिन इतनी अच्छी प्रोसेस नहीं है कि आप किस तरह उस चीज़ को करो। मतलब, मतलब मुश्किल आती रहती है कि कौन सा स्टेप पहले करना है, कौन सा बाद में, क्या चीज़ें पहली हैं, क्या बाद में, किस स्टेप को किस तरीके से लेकर जाना है, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों ये थी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन ख़त्म, इजी था, बहुत मुश्किल नहीं था, आसानी से आप सा-, जितने भी पॉइंट्स हैं ये याद करके कर सकते हो। तो थ्योरी आपके सामने थी, Telegram चैनल पे भी मिल जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। वीडियो अच्छी लगी है तो Like share and subscribe कर देना। कहीं पे प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे दिए कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.